नमस्कार दोस्तों, Corporate Action से रिलेटेड ये वीडियो है, तो यहां मैं बताने जा रहा हूँ आपको की तीन कमपनिया जिन्होंने डिवीडेंट डिकलेर किया है, तो यहां उन कमपनियों के नाम बताने जा रहा हूँ और उनकी रिकॉर्ड डेट क्या है डिवीडेंट की, यह आपको बताने जा रहा हूं और कितना डिवीडेंड वो देने जा रही है तो पहली कंपनी अगर मैं इसमें बताऊं तो वह है चलेट इंडिया लिमिटेट की और इनका फाइनेंशियल यह टॉन्टी और टूथाउजन टॉन्टी और टॉन्टी वन के लिए जो इस पेशल इं 14 माई की जिहां याने कि 11 तारिक तक अगर आप इसे खरीते हैं तो भी आपको 14 माई तक ही आपके अकाउंट में आ जाएगा इसलिए 12 तारिक को यह एक्स डिवीडेंट हो जाएगा और यहां पर बताया है कंपनी ने कि इनका जो डिवीडेंट है वो पे कर देंगे 25 माई 2021 से दो जून 2021 के बीच में वो यह डिवीडेंट अपने इन्वेस्टर्स को पे कर देंगे तो बहुत अच्छा जवर्दर्स डिवीडेंट है और दूसरी कंपनी जिन्होंने डिवीडेंट डिक्लेर किया है उसमें आपको बताऊं तो वो है NCL Industries जिया इसने जो 2021 की है तो यह बिल्कुल ध्यान में रखें दोस्तों कि 14 माई 2021 तक यह अगर आपके अकाउंट में है तो आजाते हैं या आप इन्हें 14 माई तक रखते हैं तो आपको जो है यह डिवीडेंट मिलेगा और बहुत बढ़िया डिवीडेंट 1.5 रूपीस पर सेर कर डिवीडें यह देने जा रही है तो इसकी रिकॉर्ड डेट है भी 14 माई की है नेक्स्ट डिवीडेंट बहुत जबरदस्त है दोस्तों हाला कि कंपनी भी बहुत जबरदस्त है यह और अरेक्ल फैनेंस सर्विसेस की और इन्होंने अपना इंटरिम डिवीडेंट जो डिक्लेर किया है वो है 200 रुपे पर share का जी हां 200 रुपे पर share का इन्होंने interim dividend यहां पर अप्रूफ किया है management ने और इसकी जो record date है वो है 18 माई की जी हां 18 माई को जो है यह dividend की record date है की 18 माई तक यह sales आपके account में आ जाते हैं तो definitely आपको जो है dividend मिलेगा और इन्होंने कहा है कि वो यह dividend 3 जून तक या उससे पहले पहले पे कर देंगे तो यह थी तीन company जिन्होंने बढ़िया dividend declare किया है और जिनकी record date अभी नजदी की है याने कि 14 मैं 18 मैं की जो record date है तो इसलिए मैंने इस परिजानकारी दे दिये तो आसा करता हूं यह वीडियो को पसंद आया होगा प्लीज लाइक कीजिए मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को